Hey guys I am Sakshi Goswami and आज मेरे चैनल का ये मैं फ़र्स्ट वीडियो शूट कर रही हूँ। मुझे कुछ uh, अच्छे से समझ नहीं आ रहा है कि मैं बैकग्राउंड में क्या रखूँ वीडियो में। दैट्स वाई आज मेरे सामने ये द हिंदू का न्यूज़पेपर रखा हुआ था जो मैं अब रीड करने जा रही थी। तो मेरे को वीडियो शूट करने का मन करा, मुझे अपनी लाइफ के बारे में आपसे कुछ थोड़ा शेयर करने का मन करा। तो मैंने ऐसी रैंडमली एक वीडियो शूट किया है। होप आप लोगों को पसंद आएगा। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, प्यार कर देते हैं तो मैं फर्दर आगे अपनी स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और जैसे मैं खुद सेल्फ मोटिवेटेड रही, वैसे मैं आप लोगों के लिए भी एक होप कि मैं आप लोगों के लिए एक इंस्पिरेशन का काम करूँ। बिकॉज़ इस समय काफ़ी रिजल्ट्स आए हैं, बहुत लोगों का सिलेक्शन हुआ है और बहुत लोग आ, मतलब ठीक है फेल नहीं कह सकते बट अभी अपने ड्रीम को अचीव करने में एक स्टेप पीछे रह गए ये बोल सकते हैं। लाइक मेरे साथ भी हुआ एसबीआई का मैंने दिया था एसबीआई का स्कोर कार्ड जब आउट हुआ तो मैं अपने आप से उतना सेटिस्फाइड नहीं हुई क्योंकि आ, मुझे इतना उम्मीद नहीं था मेरे मार्क्स कट कटने का। जीए में मेरे मार्क्स उतने अच्छे मैं नहीं कर पाई थी क्योंकि आ, मैंने जब बाहर आके चेक किया तो जीए में आ, मेरे गलत थे क्वेश्चंस। लेकिन आई थिंक क्योंकि स्कोर इसमें एसबीआई में अलग अलग दिखाता नहीं है तो मुझे अपने डिस्क्रिप्टिव का आइडिया नहीं हुआ। तो एसबीआई में फ़ाइल मतलब मेरा कट ऑफ़ से टेन टू ट्वेल्व मार्क्स का गैप रह गया है। जैसा कि मैंने आज सुबह में मॉर्निंग में चेक किया तो एसबीआई से मैं थोड़ा अपने रिज़ल्ट से डिसअपॉइंट हुई हूँ और मुझे काफ़ी अभी मेहनत करने की ज़रूरत है, ऐसा मुझे फ़ील हुआ एसबीआई का रिज़ल्ट देख के। बाकी मेरा अभी आरआरबी क्लियर हुआ है and I B P S P O I B P S clerk का रिज़ल्ट बाकी है और R R B P O मैंने दिया था जिसमें मेरा कट ऑफ़ के बराबर ही मार्क्स पहुँच के लक बोलेंगे या मेरी मेहनत थोड़ी और होनी चाहिए थी ये बोलेंगे I don't know क्या बोलेंगे। मेरी कट ऑफ़ जितनी थी उतने ही मार्क्स मेरे थे फाइनल रिज़ल्ट में मेरिट लिस्ट में। बट क्या कह सकते हैं मतलब मेरा बॉर्न से पहले जिनका बॉर्न हुआ उनको प्रेफरेंस दिया गया या क्या हुआ मतलब मेरा रिज़ल्ट में वी आर ग्लैड लिख के आने की जगह रिज़र्व लिस्ट लिख के आ गया है। सो, मेरा सिलेक्शन इस बार के उसमें तो अब ठीक है रिज़र्व लिस्ट में होगा क्योंकि मेरा उतने ही मार्क्स हैं जितने होने चाहिए थे मतलब उतने ही है तो हो जाता बट नहीं हुआ। कोई बात नहीं शायद भगवान जी ने लिखा होगा मेरे लिए कि अभी मुझे और प्रिपरेशन करने की ज़रूरत है जिससे हो सकता है मेरे लिए कुछ और अच्छा हो। मैं इसको पॉजिटिव लेके आगे बढ़ने की कोशिश कर रही हूँ। मैं आप लोगों से भी यही बोलूँगी जो रिजर्व लिस्ट में कैंडिडेट्स रह गए हैं या जिनका नहीं हुआ है कि आपको पॉजिटिव रहने की ज़रूरत है क्योंकि मैं भी 2018 से लगी हुई हूँ। 2018 में मेरा एसबीआई क्लर्क निकला था प्रीलिम्स निकला था मेंस नहीं हो पाया था।
लेकिन उसके बाद से और कुछ नहीं निकला। मैं उस समय भी डिमोटिवेट फील करने लग गई थी क्योंकि हो रहे थे लोगों के सिलेक्शंस बट ठीक है, वो लोग काफ़ी टाइम से प्रिपेयर कर रहे होंगे या तो या जो भी हो सकता है मतलब मेरी कुछ कमी रही होंगी मे बी। लेकिन 2019 में मेरे सारे एग्ज़ाम्स के प्रीलिम्स निकले, सबके मैंने मेंस दिए S B I P O नहीं निकला था बट बाकी निकले थे। तो मैं खुश थी और मुझे मोटिवेशन मिली कि मैं कर सकती हूँ। बट जैसे कि आप लोग जानते हैं 2020 में पेंडेमिक के कारण नहीं हो पाया। आ, मतलब एग्ज़ाम्स वगैरह। अभी इस बार भी आ, मेरी निकले एग्ज़ाम्स निकले। अब फाइनल ठीक है देखते हैं I B P S P O में क्या होता है। I B P S clerk में क्या होता है। आर आर बी में मैंने आप लोगों को बताया कि रिज़र्व लिस्ट में हूँ। बट आज मेरा वीडियो एक शूट करके आप लोगों से शेयर करने का मन किया। तो मैं चाहती हूँ कि आप लोगों से मुझे सपोर्ट मिले। तो मुझे जैसे मैं सेल्फ मोटिवेटेड जैसे मैं बता रही हूँ कि मैं रहती हूँ इसीलिए मैं अभी तक प्रिपरेशन में लगी हुई हूँ, वरना बहुत मतलब एक तरीके से मैं आपको सच्चाई बताऊँ तो मेरी प्रिपरेशन स्टार्ट हो गई थी मेरे ग्रेजुएशन के बाद, जो कि मेरा टू थाउज़ेंड सेवनटीन में कंप्लीट हो गया था। लेकिन उस समय जैसे कि मतलब गाइडलाइन बोल सकते हैं, गाइडेंस बोल सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं, नहीं मिल पाई उतने अच्छे से, इसलिए मैं डिसाइड नहीं कर पाई मुझे क्या करना है। मतलब मैंने पहले एसएससी का कोचिंग किया, फिर मैं थोड़ा भटकी, फिर मैं बैंक की कोचिंग पे आई, जो कि वो भी मैंने प्रॉपर नहीं ले पाई। फिर उसके बाद धीरे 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 करके सेल्फ स्टडी से मैं यहाँ तक पहुँची हूँ। तो ये मेरे लिए मोटिवेशन का एक ज़रिया कह सकते हैं। बहुत बार ऐसा हुआ कि रिज़ल्ट मेरे हो जाते थे, जैसे कि कट ऑफ आपका मान लीजिए कि हंड्रेड गया है और मेरे hundred out one hundred ten के करीब मार्क्स तक हैं, लेकिन ठीक है कभी सेक्शनल इंग्लिश का रुक गया या जीए का कुछ प्रॉब्लम कुछ ना कुछ रहे हैं। अभी तक भी ऐसा हो रहा है, अभी भी फाइनल सिलेक्शन मेरे हाथ में नहीं है, लेकिन ठीक है मिलेगा, इस चीज़ की अब उम्मीद हो गई है, पक्की हो गई है। इसलिए मैं आप लोगों से भी बोलती हूँ कि ठीक है आप लोग को छोड़ना नहीं है, लगे रहना है। That's all. आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें। देखते हैं हम लोग कहाँ तक पहुँचते हैं। Thank you guys.